Hello dear students, welcome in my YouTube channel. आप सभी का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Automobile engineering के Previous Year Questions Paper के बारे में कि किस प्रकार के आपके क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आपका जो मार्च 2022 में प्रीवियस semester Exam हुआ था। तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से आपको पता चलेगा कि आपका जो है पेपर का लेवल क्या होता है, किस प्रकार से क्वेश्चन आपके semester Exam में पूछे जाते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को देखिए एंड तक, और जो भी आपके डाउट हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो question paper आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम इसका जो है हिंदी लैंग जो है जो हिंदी वाला पार्ट है उसको हम यहाँ पर देखते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर टोटल पाँच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और प्रत्येक क्वेश्चंस में आपके तीन पार्ट होते हैं। कोई दो पार्ट आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करना होता है और प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में विभिन्न प्रकार के कौन-कौन से ऑटोमोबाइल निर्मित किए जाते हैं, उनके नाम लिखिए, उनके निर्माणकर्ता और निर्माण स्थान के बारे में भी लिखिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, अभी हम इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि कौन से टॉपिक आपके आगामी semester Exam के लिए इम्पोर्टेंट है इस question paper को देखते हुए। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, पिछला पहिया चालन, अगला पहिया चालन और चार पहिया चालन में विभिन्नताओं को लिखिए तथा एक दूसरे के मध्य लाभों की तुलनात्मक व्याख्या करिए। और नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, क्लच प्लेट में उपयोग होने वाले विभिन्न प्रकार के घर्षण सामग्री क्या होती हैं, एक अच्छे क्लच, एक मतलब अच्छे क्लच स्तर के गुणों के बारे में लिखिए। तो ये आपसे तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, इसका हम सेकंड वाला थोड़ा इसका हम इंग्लिश लेवल देख लेते हैं, बाकी तो हम इसकी हिंदी समझ लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे पूछा गया था स्टेट डिफरेंस बिटवीन रियर मतलब rear wheel, front wheel and four wheel drive system, compare the advantage of one over them. और नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, what are the difference type different type of frictions material use on the clutch plate, explain properties of a good clutch lining. तो ये आपसे क्वेश्चंस पूछा गया था और आपका पहला क्वेश्चन तो आपको समझ में आ ही गया होगा। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, नेक्स्ट आपसे पूछा गया ओवर ड्राइव की संरचना और कार्यविधि का चित्र सहित वर्णन करिए, यानी कि ओवर ड्राइव क्या होती है, उसका वर्किंग क्या होता है, उसके बारे में आपको उसके स्केच यानी कि फिगर के साथ आपको उसका पूरा एक्सप्लेनेशन देना था। नेक्स्ट आपका पूछा गया टार्क कन्वर्टर क्या होता है या फ्लूइड कपलिंग से किस प्रकार से अलग होता है, उसके बारे में आपसे पूछा गया था। और नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था विभिन्न प्रकार के रियर एक्सेल को नामांकित करिए तथा उनमें से किन्हीं दो की व्याख्या कीजिए। रियर एक्सेल द्वारा अनुभव विभिन्न बलों को नामांकित करिए। तो ये क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। तो अभी तक इन दो क्वेश्चंस में कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पहले हम उस पर डिस्कस कर लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन, ऑटोमोबाइल क्या होता है, इसका डेवलपमेंट, इसकी हिस्ट्री और कौन-कौन सी कंपनियां भारत में बनाती हैं, इसको ज़रूर पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट आपसे पूछता है यही आपका जो आपका फ्रंट व्हील, रियर व्हील, ये आपका बहुत पूछता है, और क्लच प्लेट, ये तीनों टॉपिक आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका जैसे ओवर ड्राइव हो गया, टार्क कन्वर्टर हो गया, ये हर बार आपको घूम घुमा के आपसे एग्जाम में वही टॉपिक पूछता ही पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था तीसरे नंबर पे कि निम्नलिखित प्रकार के स्टीयरिंग गियर का वर्णन करिए। वार्म और सेक्टर स्टीयरिंग गियर क्या होते हैं, इसके बारे में बताना था। और नेक्स्ट आपसे पूछा था रैक और पिनियन स्टीयरिंग गियर क्या होता है, इसके बारे में आपको पूरा एक्सप्लेनेशन देना था। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था अंडर स्टीयरिंग और ओवर स्टीयरिंग को सचित्र विभेदन करिए, यानी कि अंडर स्टीयरिंग और जो आपकी ओवर स्टीयरिंग होती है उसको उसमें आपको एक्सप्लेनेशन देना था और उसका फिगर भी आपको ड्रा करना था। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था सेल्फ इंजन ब्रेक और एयर एयर ब्रेक की कार्य कार्य विधि चित्र की सहायता से लिखिए। इसको हम इंग्लिश में देख लेते हैं क्योंकि हिंदी में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है जब शुद्ध हिंदी आपकी लिखी होती है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया था explain the work of self self energizing brakes and air brake with suitable diagram. तो सेल्फ एनर्जिंग ब्रेक और आपकी एयर ब्रेक क्या होती है उसी के बारे में एक्सप्लेनेशन देना था आपको पूरे डायग्राम के माध्यम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था leaf spring rear end suspension system का चित्र की सहायता से वर्णन करिए। तो leaf spring rear end suspension system क्या होते हैं, इसको बनाना था और इसको जो है फिगर के माध्यम से आपको इसके बारे में एक्सप्लेनेशन देना था। तो यहाँ पर आपका है इसका English version, describe leaf spring rear end suspension system with diagram. तो जो आपकी लीफ स्प्रिंग एंड जो आपकी leaf spring rear end suspension system क्या होते हैं इसके बारे में आपको फुल एक्सप्लेनेशन देना था, वो भी फिगर के माध्यम से। और मैं बता दूं कि Automobile engineering में आप जितना बेहतरीन यहाँ पर फिगर ड्रा करोगे, समझ लीजिए उतने प्लस पॉइंट हैं आपसे अन्य स्टूडेंट की अपेक्षा। तो बेहतरीन तरीके से आप फिगर उसका जो ड्रा है ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा गया वायु सस्पेंशन सिस्टम का उपर्युक्त चित्र के साथ व्याख्या करिए और इसका जो है लाभ का वर्णन करिए। और नेक्स्ट आपसे पूछा गया बैटरी परीक्षण की विभिन्न विधियों को विस्तार पूर्वक समझाइए। तो इसका भी हम जो है इंग्लिश वर्जन देख लेते हैं। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था explain air suspension system with suitable diagram and increment the explain its advantage. ठीक है, तो एयर सस्पेंशन सिस्टम क्या होता है उसका डायग्राम बनाना था और उसके एडवांटेज के बारे में लिखना था। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था describe briefly the various method of, ये दिख ही नहीं रहा है, इसका हम जो है हिंदी में ही देख लेते हैं कि क्या पूछा था। तो यहाँ पर आपसे बैटरी परीक्षण की विभिन्न विधियों का आपसे उसका एक्सप्लेनेशन पूछा था। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा बैटरी रिचार्ज करने से आपका क्या आशय है, रिचार्ज करने की प्रक्रिया को विस्तार से समझें, यानी कि बैटरी रिचार्ज क्यों किया जाता है उसके बारे में लिखना था और उसको रिचार्ज करने की कौन-कौन सी तक जो आपकी प्रोसेस होती है उसके बारे में पूछा गया था। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था पद उत्प्रेरक से क्या तात्पर्य है, थ्री वे उत्प्रेरक कन्वर्टर की कार्यविधि को जो है सिद्धांत के उसको एक्सप्लेनेशन देना था। और नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था ऑटोमोबाइल वाहनों के लिए यूरो फर्स्ट और यूरो सेकंड मानदंड क्या है उसके बारे में आपसे एक्सप्लेनेशन पूछा था। इसका भी हम इंग्लिश में जो है इसका वर्जन देख लेते हैं। तो यहाँ से आपसे पूछा गया था what do you mean by recharging of battery, also describe in detail the process of recharging. Next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था what is term catalytic catalytic, explain the working principle of three way catalytic converter, यानी कि जो आपका जो टर्म होता है कैटेलिक, जो आपका टर्म होता है कैटालिटिक उसके बारे में लिखना था और इसका आपको एक्सप्लेनेशन देना था थ्री वे कैटालिटिक कन्वर्टर का। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था what are the Euro first and Euro second norms of for automobile vehicle, explain brief. तो आपने देखा ही होगा कि Automobile engineering में कितने सारे डायग्राम पूछे जाते हैं। आप यदि सभी डायग्राम बना के आते हैं और कम भी लिखते हैं तो चलेगा, लेकिन आप खूब सारा लिख के आते हैं, डायग्राम नहीं बनाते हैं, तो पाँच में आपको तीन से ज़्यादा भी नंबर नहीं मिलने वाले हैं। और यदि आप डायग्राम बना के आते हैं और उसके बारे में आप एक पेज डेढ़ पेज लिख देते हैं तो समझ लीजिए आपको जो एग्जामिनर सही हुआ तो पाँच में पाँच भी नंबर दे सकता है, नहीं तो चार नंबर आपके कहीं पर भी जाने वाले नहीं है। तो गाइज़ ये था आपका पूरा Previous semester का Question paper. तो आपको पता ही चला होगा कि किस टॉपिक के से और कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे आपका बैटरी रिचार्ज, ये टॉपिक हर बार आता है, कभी डेनियल सेल पूछता है, कभी बैटरी की मेंटेनेंस के बारे में पूछता है, ये घुमा फिरा के आता वही है बैटरी के ऊपर। तो बैटरी आप पढ़ के जाइएगा। Leaf spring, air suspension system क्या होते हैं, इसको भी आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। और हाँ, एक टॉपिक आपका चैसिस है, इसको भी आप बेहतरीन तरीके से पढ़ के जाइएगा। बाकी आपके जो है वार में ये सभी टॉपिक, टार कन्वर्टर, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार आपके semester Exam में घुमा फिरा के ये टॉपिक पूछे जाते हैं। तो आपके लिए यहाँ पर ऑटोमोबाइल की हो गई, machine design, theory of machine, सभी सब्जेक्ट की काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड हैं और काफ़ी सारे सब्जेक्ट की जो है वीडियोस अपलोड आपको कराई जा रही हैं। तो आप जाकर सभी चेकआउट करिएगा प्लेलिस्ट, वहाँ सब सारी चीज़ें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेनेशन की गई होती हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में यहीं तक। इसके पहले की वीडियो में आपको जो है थ्योरी ऑफ मशीन हो गया, मशीन डिज़ाइन हो गया, प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी हो गया, Production Management हो गया, इन सभी सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर के Question paper की वीडियो प्रोवाइड कराई जा चुकी है। तो अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप फटाफट जाइए और सभी वीडियोस वॉच ज़रूर कर लीजिएगा। तो थैंक यू आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए। पीडीएफ आपको इसकी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो थैंक यू आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।